हरा हर महादेव, नमस्कार, कल्यूग पर्थम चरण में आपका स्वागत है, आसा करता हूँ, आप लोग भी बहुत अच्छे हूँ आज हम इस वीडियो में दिपावली तांत्रिक तोट का परियोग दे रहा हूँ अगर आप तरह तरह के उपाय कर चुके हों, ठक चुके हों, मिरास हो चुके हों, कोई लाव नहीं मिलता हो तंहाली परसानी पिछा नहीं छोड़ता हो, घर परिवार में खुसियां नहीं बन पाती हो तो उस दिन आप इस उपाय को कर लेंगे। इस उपाय से आपके घर में खुसियां ही खुसियां पूरे साव तक रहेगी। धन, दवला, संपती आपका कदम चुमेगा है। पूरे एक साल तक आपके घर में थन तेजी से आएंगे। जो कार्य करेंगे, सफल बनेंगे। इतरों उपाय तो है छोटा, लेकिन यह उपाय तांतरिक उपाय है। यह बेजोर परभाव साली है। तो कर लें दिपावली के दिन, सुबह आसनान करने के बाद, आप एक पितल का लोटा हो यह तांबे का लोटा हो। बस जो ही लोटा होना चाहिए, तांबे या पितल का, यह पितल का है। इसमें पानी लेकर अब अपने पुजास्तल में बैठें। सबसे पहले एक ही का दिपक जला दें। सुगंधित धूबती जला दें। फिर आप एक पीले रंग का फूल, गेंदे का फूल आता है आप इसकीन पर भी देख लें। एक फूल डाल दें। और थोड़ी सी खल्दी। अगर गेंदे का फूल नहीं है तो कोई भी पीले रंग का फूल होना चाहिए। इसमें डाल दें। अब पूजास्तल में इसको रखें। और विधी विधान से आप वहाँ बैठ करें। दो मिनट, तीन मिनट तक मा लच्मी का ध्यान करें। उनका पूजन करें। अब पूजन करने के बाद आप वहाँ से खड़े हो जाए। और इस लोटे में जो जल भरें, इस जल को अपने पूरे घर में इतने कम रहें। कोई जगह नहीं छुटना चाहिए। इससे खड़िकाव करें। सबसे बढ़िया खड़िकने के लिए आम का एक पत्ता ले ले। उससे डुबा डुबा करके खड़िकें सुध होता है। आम के पत्ते। तो पत्ते भी आप आम का देख ले। जितना भी घर है कोई जगह, कोई कमरा नहीं छुटना चाहिए। अब जो पानी बचता है मित्रों, तो अगर आपके घर के आसपास तुलसी का पाउधा है, वहां गिरा दें। अगर नहीं तुलसी का पाउधा है, तो किसी भी पेड के जड़ पर गिरा दें, किसी पाउधे के जड़ पर गिरा दें। यह मित्रों असान उपाय है और असान उपाय देखने में है लेकिन पूरे साल आपके घर में खुशियां बनी रहेगे, पूरे साल धन दोड़ते आएंगे, जो कार्य करेंगे, सफल बनेंगे, किसी परकार का आपके सामने मुसीबत अर्चन नहीं पैदा होगी तो मित्रों यह ठोटा उपाय पूरे साल खुशियां बना कर धर में रखता है, तो कर लें, यह मोका मित्रों बार बार नहीं मिलता है, यह मोका सिर्फ साल में एक बार ही मिलता है, और एक नहीं अनेकों उपाय किये जाते हैं, तो हम इसी तरह आगे भी वीडियो में दिपावली तोटका परियोग देता रहूंगा और आप घर बैठे इस उपाय का अच्छा परियोग करके लाभ उठा सकते हैं तो वीडियो के कमेंट बक्स में जय सिरी राम जरूर लिखें इस वीडियो में इतना ही और हमें दीजे इजाज़त नमस्कार